आपने कई बार सुना होगा कि बलगम के साथ खून निकल रहा है तो ऐसे ही कंडीशन में क्या करना चाहिए, क्या दवाएँ इसमें दी जाती है, क्या क्या इसमें इन्वेस्टिगेशन की जाता है, क्या इसमें साइन एंड सिम्टम्स होते हैं, एंड बेसिकली बात करें कारण क्या होता है बलगम के साथ खून आने का, तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं, समझेंगे और साथ में कुछ आपको कॉमन मेडिसिन बताने वाला हूँ जो आपकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में मददगार साबित होता है। सो लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा। सो हे गाइस, मेरा नाम है अंकुश, स्वागत है आपका medical jankari यूट्यूब चैनल में। देखिए, सबसे पहले हम कारण के बारे में बात करें तो कारण कई सारे हैं इसमें, जैसे कि पहला कारण के बारे में बात करें तो एक्यूट एंड क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की दिक्कत, यानी लंग्स में किसी तरीके से कोई दिक्कत होना है, पुरानी खांसी जो होती है उसकी वजह से भी आपको बलगम के साथ जो होता है खून आना स्टार्ट हो सकता है। साथ ही साथ सी ओ पी डी की वजह से, यानी क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्शन पल्मोनरी डिजीज़ होता है, एक प्रकार का लंग्स डिजीज होता है, एंड लंग्स में किसी तरीके से एब्सेस होना या कहीं तो घाव वगैरह बन जाना, उसकी वजह से भी आपको बलगम के साथ खून आ सकता है। एंड पैरासाइटिक इन्फेक्शन की वजह से, निमोनिया की वजह से, ट्यूबरक्लोसिस जिसको टीबी रोग कहा जाता है, उसकी वजह से आपको थूक के साथ या बलगम के साथ जो होता है वो खून आ सकता है। एंड ट्रोमा, चोट, यानी ट्रोमा या क्या होता है, चोट की वजह से कई बार चोट वोट लग गई उसकी वजह से भी हो सकते हैं। तो कारण कई सारे होते हैं। अब साइन एंड सिम्टम्स के बारे में बात करें, क्या होता है, blood aana, यानी थूक के साथ आपको ब्लड आ सकता है, बलगम आ सकता है, या साथ में आपको चेस्ट पेन हो सकता है, वेट का कमी होना या सांस लेने में तकलीफ हो जाना, या फिर रात को जो होती है बहुत ज़्यादा नींद नहीं आती है, बहुत ज़्यादा खांसी वगैरह आपको देखने को मिल सकते हैं, या बहुत ज़्यादा गड़गड़ाहट की आवाज़ आना, या गला वगैरह भी कई बार बंद हो जाता है। तो कॉमन सा सिम्टम्स है, बलगम के साथ आपको खून आ रहा है तो आप समझ जाइएगा कि किस तरह की आपको दिक्कत हो सकती है। तो ट्रीटमेंट के बारे में बात करें तो तुरंत सबसे पहले अपने डॉक्टर के साथ इसको कंसल्ट करना है। लेकिन अगर आपको ये डॉक्टर थोड़ा दूरी पे है, कुछ दिनों तक आप दवाई का यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल अमाउंट में खून आ रहा है, माइनर सा खून आ रहा है तो उसमें आप दवाइयाँ यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इन्वेस्टिगेशन इसमें करना ज़रूरी होता है क्योंकि कारण कई सारे होते हैं। पहला जो इन्वेस्टिगेशन होता है एक्सरे करवाया जाता है, दूसरा इसमें ब्लड टेस्ट हो सकता है, टीबी का टेस्ट वगैरह हो सकता है, ताकि अच्छे से पता चल सके कि एक्चुअली में प्रॉब्लम है क्या, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें हैं तो बाद में आप चलकर आपको आगे दिक्कत हो सकती है। थोड़ी सी मात्रा में ब्लीडिंग हो रही है, थोड़ा सा आपको रोकना चाहते हो इस दवाई से तो आप यूज़ कर सकते हैं। पहला मेडिसिन के बारे में बात करें तो इस समय आप यूज़ कर सकते हैं एथमसिप 500, जिसमें एथमसिलेट होता है जो ब्लीडिंग को रोकने में मदद करता है। छः घंटों में आप इसको दोबारा दोहरा सकते हैं। दूसरा चीज़ इसमें लिमसी का यूज़ करना है, विटामिन सी होता है, इम्यूनिटी बूस्टर होता है जो आपकी इम्यूनिटी को जल्दी ही बूस्टअप करने में मदद करता है। ब्लीडिंग थोड़ा ज़्यादा है तो इंजेक्शन के रूप में आप एथमसिलेट का यूज़ कर सकते हैं, I am and I V दोनों प्रकार से यूज़ कर सकते हैं। साथ में आप उसमें कफ सिरप का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बलगम के साथ खून आ रहा है, यानी जो वीट कफ होता है उसके साथ खून आ रहा है, तो कोई भी आप एस्कोरिल एल एस का यूज़ कर सकते हैं, एस्टाकाइंड का यूज़ कर सकते हैं, एंड ग्रिलिंक्टस बी एम का यूज़ कर सकते हैं, जो बलगम वाली खांसी में यूज़ किए जाते हैं। सूखी खांसी हो रही है तो कोई भी आप ड्राई कफ के लिए यूज़ कर सकते हैं, एल एक्स हो गया, ग्रिलिंक्टस नॉर्मल हो गया, एस्कोरिल प्लस हो गया, एस्कोरिल डी प्लस हो गया, तो उसका आप यूज़ कर पाएंगे बलगम वाली या सूखी खांसी के लिए यूज़ कर सकते हैं। बात करें इसमें मेडिसिन के बारे में खांसी को रोकने के लिए, पहला मेडिसिन आपने यूज़ करना है एजिथ्रोमाइसिन 500 हंड्रेड एम जी का, दिन में एक बार यूज़ किया जाता है। दूसरी चीज़ में डेक्सो जो आता है, डेक्सोना आता है, जिसको आप यूज़ कर सकते हैं, डेक्सामेथासोन होता है बेसिकली, सुबह शाम यूज़ करना चाहिए। है तो एस्टेरॉयड, लेकिन आपके लंग्स को या श्वास नली को जो होता है चौड़ा करने में मदद करता है, तो जिससे आपकी खांसी वगैरह कंट्रोल करने में मदद करेगा। तीसरी चीज़ में टॉरेक्स टैबलेट का यूज़ करना चाहिए, जो खांसी को रोकने के लिए यूज़फुल होता है। तो तीन दिन तक सुबह शाम आपने यूज़ करना है, एजिथ्रोमाइसिन का एक ही टाइम यूज़ करना है। तो ये तो एक नॉर्मल ट्रीटमेंट है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी सूखे खांसी में बलगम आ रहा है या बलगम के साथ खून वगैरह आ रहा है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं, इन दवाइयों का यूज़ कर पाएंगे। लेकिन आपको अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में खून आ रहा है, बराबर आ ही रहा है, तो अपने doctor से कंसल्ट ज़रूर कर लीजिएगा। ये बहुत ज़्यादा बीमारी का प्रॉब्लम आपके लिए हो सकता है, हो सकता है टीबी हो, हो सकता है निमोनिया हो, ब्रोंकाइटिस भी हो, तो ये चीज़ें आपको हल्के में नहीं लेना चाहिए। सो गाइज़, ये था कुछ आज की इस वीडियो का टॉपिक, बलगम के साथ खून आना, कैसे आप उसको ट्रीट कर पाएंगे, क्या लक्षण मिलते हैं, क्या कारण होता है, वो सब कुछ मैंने आपको ईजिली बता दिया है छोटे से शब्दों में, सामान्य शब्दों में। सो उम्मीद करूंगा आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को शेयर जरूर करें। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।